जी हाँ दोस्तों, आपके लिए बिग न्यूज़ है। नेपाल की टीम ने शानदार बैटिंग परफॉर्मेंस दी है आज के मैच में asia cup में India के ख़िलाफ़ और 230 रन ठोक दिए हैं India के ख़िलाफ़। मैच में बारिश भी मुतवक्के है, दो बार पहले भी मैच में बारिश हो चुका है। अब देखते हैं कि होता है आगे। मोहम्मद हफीज़ ने ये प्रेडिक्ट किया था कि नेपाल टीम डेढ़ सौ से आगे नहीं जा सकता है और उमर गुल ने ये प्रेडिक्ट किया था कि नेपाल टीम एक सौ नब्बे बना सकता है और नेपाल टीम ने 230 रन बनाए हैं, 231 रन का टारगेट दिया है India को। अब देखते हैं कि India को ये चेस करने में टारगेट आसानी होता है या बहुत ही मुश्किल होगा। और इस मैच के बाद पाकिस्तान India के मैच का भी शायद रिज़ल्ट कुछ लोग देखेंगे, कुछ लोग बोलेंगे कि पाकिस्तान ने 260 रन बनाया था, दो सौ छियासठ, तो नेपाल ने 230 रन बनाए तो पाकिस्तान 30-35 रन नेपाल से तो ज़्यादा बना सकता था, इस वजह से पाकिस्तान वो मैच जीत सकता था। तो देखते हैं कि आज के मैच का रिज़ल्ट क्या निकलता है, क्या India ये आसानी से चेस कर पाएगा टारगेट। वैसे नेपाल के पास क्वालिटी बॉलिंग्स भी है, संदीप है, करण एक अच्छा फास्ट बॉलर है। पाकिस्तान के पिछले मैच में asia cup के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने पहले पहले 22 रन पे दो आउट किए थे फ़खर और इमाम को। नेपाल की टीम के विकेट कीपर बैट्समैन आसिफ की तरफ से एक अच्छा शानदार 50 देखने को मिला और अच्छे प्रॉपर शॉट्स खेले आसिफ ने। ये था जी हमारा आज का वीडियो। वीडियो पसंद है वीडियो को लाजमी लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट न्यूज़ आपके साथ शेयर कर सकूँ। Thank you ji.